हरे कृष्णा, जय Shri Radhe, welcome back to my channel Krishnaloveart. तो ये देखिए, आज ये हम दो नंबर के गोपाल जी के लिए इस तरीके का ये jumpsuit बनाएंगे। बहुत ही प्यारा खूबसूरत है और इसको पहनाने के बाद ही बहुत सुंदर लगता है। ये इसके साथ हमने कैप बनाई है मैचिंग की और एकदम आसान और सिंपल तरीके से मैंने आपको इसको बनाना बताया है। आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा ये किस तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले गाइस, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे मेरे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं किस तरीके से बनाया है। तो यहाँ पर ये मैंने ले ली है, ऊन ले ली है और ये क्रोशिया हुक ले लिया है। इसमें सबसे पहले मैं नॉट लगा लेती हूँ। यहाँ पर ये देखिए, इसको टाइट कर लेंगे। नॉट लगाने के बाद अब इसमें हम चेन डालेंगे। चेन देखिए किस तरीके से करना है। यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर हम चेन डालते जाएंगे। तो यहाँ पर हमें टोटल अठारह चेन डालनी है। दो, तीन, तो इस तरीके से करके यहाँ पर मैं टोटल अठारह चेन डाल लेती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए टोटल मैंने यहाँ पर अठारह चेन डाल दी हैं। अब यहाँ पर तीन चेन स्किप करने के बाद फोर्थ चेन में हमें यहाँ पर क्रोशिया हुक डाल करके डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर ये थर्ड चेन में मैंने डाला है। यहाँ पर ये देखिए डबल क्रोशिया बनाया। तो यहाँ पर हमारे दो डबल क्रोशिया काउंट हो जाएंगे, तीन की चेन और एक हमने बना लिया। और ये फिर नेक्स्ट चेन में डाल करके फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो अब हमें इसे इस राउंड में इसी तरीके से करना है। हर एक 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 चेन में एक एक single crochet sorry double crochet बनाते जाएंगे एक एक। तो चलिए पूरी चेन को मैं इसी तरीके से कंप्लीट कर लेती हूँ, एक एक डबल क्रोशिया बनाकर। तो देखिए मैंने हर एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बना लिया है। तो टोटल हमारे यहाँ पर पंद्रह हमारे पास डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब हमें हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो हमने ये यहाँ पर फर्स्ट चेन में हमें छोड़ करके नेक्स्ट चेन से हम दो दो डबल क्रोशिया बनाने स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट में हमारा एक हो गया, नेक्स्ट में मैंने दो बना लिए हैं। अब हर एक चेन में दो दो बनाएंगे। तो देखिए हमने हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बना लिए थे। फर्स्ट और लास्ट चेन में हमने एक एक बार बनाया है, बाकी सभी चेन में हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बनाए हैं। तो यहाँ पर हमारे टोटल थर्टी डबल क्रोशिया हो गए हैं। फर्स्ट में हमने एक बनाया, लास्ट में हमने एक बनाया और बाकी सभी चेन में हमने दो दो बार बनाए हैं। तो इसके हिसाब से हमारे यहाँ पर थर्टी डबल क्रोशिया हो गए हैं। तो अब हमें देखिए क्या करना है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे फिर से। अब हम यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर पहले डबल क्रोशिया बनाएँगे एक, तीन की चेन बना करके एक और ये दो, तीन चेन हो गए हमारे यहाँ पर। अब इसको हम एक डबल क्रोशिया काउंट करते हैं। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट चेन में एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। इससे नेक्स्ट चेन में जाएंगे, एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, इसमें इसमें ना बना करके नेक्स्ट में बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से एक बार डबल क्रोशिया हमने बनाया, फिर नेक्स्ट चेन में जाएंगे, फिर एक यहाँ पर बनाएंगे इस तरीके से। तो ये हमारे पास तीन डबल क्रोशिया हो गए हैं, तीन, एक अब हम नेक्स्ट बनाएंगे आगे, तो ये चार, चार डबल क्रोशिया बनाने के बाद अब नीचे की साइड से हम यहाँ पर चार चेन स्किप करेंगे, सॉरी छः चेन स्किप करेंगे। छः के बाद सेवन्थ चेन में हमें यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाना है। तो आगे की साइड हमने चार बनाए थे, तो इसी तरीके से हमें बैक साइड पर आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए चार के डबल हो गए आठ, तो आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। और फिर, आ, फिर से यहाँ पर छः चेन स्किप करके और फ्रंट साइड में फिर से चार डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो देखिए पूरे राउंड को इसी तरीके से मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर लिया है। दोनों साइड से हमारा देखिए इस तरीके से स्लीव साइड निकलेगा। अब हमें यहाँ पर ये देखिए चोली हमारी इस तरीके से तैयार होगी। ये देखिए आप चाहें तो इसमें एक राउंड और बना सकते हैं, वरना ये इतना ही काफ़ी रहेगा। ये देखिए इस तरीके से ये चोली बन के आ जाएगी। अब इसको हम यहाँ पर ही चोली का एंड कर देंगे। तो हमने यहाँ पर चोली तैयार कर ली है। अब हमें क्या करना है, इसको हम यहीं से शुरू करेंगे। पहले इसमें तीन की चेन बना करके डबल क्रोशिया बना लेंगे। एक, दो, दो चेन बना ली है, तीन चेन हो गई है। अब एक डबल क्रोशिया हो गया है। अब सेम चेन में डाल करके मैंने एक बार और डबल क्रोशिया बना लिया। सेम चेन में दो बार हो गया है। फिर से नेक्स्ट चेन में डाल करके दो बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो हर एक चेन में हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। अब नेक्स्ट चेन में भी मैंने दो बार बना लिए हैं। तो इस वाले राउंड में हमें हर एक चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाने हैं, एक चेन में दो बार डबल क्रोशिया। तो चलिए राउंड को कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए राउंड को कंप्लीट कर लिया है, दो बार डबल क्रोशिया हर एक चेन में हमने यहाँ पर बना लिया है। तो हम क्या करेंगे, यहीं से अब वर्क को स्टार्ट करेंगे। फिर से पहले तीन की चेन बना लेते हैं, जो कि हमें सिंगल क्रोशिया एक काउंट करना होता है उसको। एक और ये दो, तो देखिए यहाँ पर हमारा तीन की चेन हो गई है। अब नेक्स्ट चेन में जा कर के एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब नेक्स्ट चेन में भी एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इसी तरीके से हमें हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाना है, तो किसी में भी बढ़ाना नहीं है। नेक्स्ट चेन से लेकर के जाते हुए हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया कर लेंगे। तो देखिए यहाँ तक हमने ये डबल क्रोशिया एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया इस तरीके से देखिए बनाया है। तो हम यहाँ तक इस तरीके से इसको फोल्ड करके देख लेंगे। जब ये हमारा टोटली हाफ पर बन जाएगा तो ये फर्स्ट चेन में जा कर के इसको इस तरीके से ये स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो देखिए ये हमारा हाफ सर्कल बन करके तैयार हो गया है। तो अब इस सर्कल पर भी हमें हर एक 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 चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो देखिए एक डबल क्रोशिया मैंने यहाँ पर बनाया, तो इसमें हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया हमें बनाना है। तो एक हमें सर्कल सा ये मिल गया है। हर एक चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया पूरे सर्कल पर हमें बनाते हुए जाना है। तो चलिए मैं पूरे इस पे सर्कल पे राउंड आगे की साइड भी पूरे आगे की साइड कंप्लीट करती हूँ, बढ़ाती हूँ इसको। फिर आगे आपको बता दूँगी क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर ये राउंड को मैंने कंप्लीट कर लिया है। ये देखिए अभी हम दूसरी तरफ स्टार्ट कर रहे हैं अपना वर्क। यहाँ पर मैंने ये ऊन को स्टार्ट करा है, जो हमारा आधा हिस्सा रह गया था इसका, उसमें हमने ये वूल को स्टार्ट करा है लगा करके। अब यहाँ पर मैंने एक तीन की चेन बना ली है और नेक्स्ट चेन में जा कर के एक ही डबल क्रोशिया बना लिया है। तो इसमें भी हमें इसी तरीके से करना है, आधे हिस्से में हमें ये डबल क्रोशिया बनाना है और फिर जब ये हमारा आधा हिस्सा हो जाएगा तो यहाँ तक हम बना करके इसको फिर से यही करेंगे, स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे पूरे हिस्से पर एक एक हर एक चेन में हाफ डबल क्रोशिया बना करके। और फिर इस वाले साइड भी हम इसी तरीके से राउंड को कंप्लीट करेंगे जैसे हमने यहाँ पर ये दूसरी साइड किया है। तो यहाँ पर भी इसी तरीके से एक एक हाफ डबल क्रोशिया मैं बना लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने आधे हिस्से में ये डबल क्रोशिया एक एक हर एक चेन में बनाया है। तो अब इसमें हम सेम तरीके से यही करेंगे, फर्स्ट चेन में जा कर के इसको यहाँ पर स्लिप स्टिच से थर्ड चेन में इसकी जा कर के इसको स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो इधर की साइड भी हमें ये इसी तरीके से सेम सर्कल मिल गया है जैसे हमने ये दूसरी साइड बनाया था। और फिर पूरे सर्कल पर हमें फिर इसी तरीके से करना है, हर एक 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 चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो इसी तरीके से हमारा ये इधर की साइड का भी ये कंप्लीट हो जाएगा जैसे हमने ये कंप्लीट करा है। तो देखिए हमने दोनों साइड का हमारा हमने इस तरीके से ही कंप्लीट कर दिया है। तो ये ड्रेस हमारी कंप्लीट हो गई है jumpsuit. अब हमें क्या करना है, इसकी स्लीव्स इसी तरीके से सेम तरीके से हमने बनाना है। देखिए पूरा हमारे पास ये ये सर्कल है, तो हम यहाँ से इधर से इसको स्टार्ट करेंगे। जो ये देखिए हमारा एक डबल क्रोशिया है, इधर से इसको स्टार्ट करेंगे बनाना। ये देखिए यहाँ से एक डबल क्रोशिया बनाएँगे, स्टार्ट करेंगे यहाँ से इधर से ऊन को स्टार्ट करेंगे और जो छः चेन हमने छोड़ी थी उसमें एक एक डबल क्रोशिया हर एक चेन में बनाते जाएँगे और फिर पूरे राउंड को इसी तरीके से हमें बुनते हुए जाना है। एक एक सिंगल क्रोशिया से राउंड को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए यहाँ से हमने ऊन स्टार्ट कर ली है। पहले मैं यहाँ पर एक सिंगल क्रोशिया बना लेती हूँ, तीन की चेन बना करके फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर पहले ये जो हमने डबल क्रोशिया इधर से ऊन को स्टार्ट करा है तो ये ऊन को भी साथ साथ हम लेते हुए जाएंगे। तो ये साथ साथ हमारे वर्क हम जब करेंगे तो ये भी हाइड होती जाएगी। तो ये नेक्स्ट चेन में मैंने जा कर के यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से ये डबल क्रोशिया किया। फिर अब अब हमें हर एक चेन में लेकर के एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाना है और ये ऊन को साथ साथ हम दबाते जाएंगे इसके अंदर ही वर्क के। तो पूरे राउंड को इसी तरीके से मैं पूरा कर लूँगी। तो देखिए राउंड को यहाँ पर मैंने कंप्लीट कर लिया है। अब इसको हमने ये देखिए जहाँ से हमने ये स्टार्ट करा था इसको हम इधर की इधर से ही लास्ट इसके स्टिच में जा कर के इसको स्लिप स्टिच से इसको ज्वाइन कर देंगे। थर्ड स्टिच में जा कर के इसके इसको स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। तो ये इस तरीके से हमारा ये पूरा राउंड बन गया है और ये देखिए हमारे पास सर्कल इस तरीके से हमें मिल गया है। तो अब हमें यहाँ पर हर एक स्टिच में एक एक डबल क्रोशिया बनाते जाना है, कोई भी घटाना या बढ़ाना इसमें कुछ भी नहीं है। सेम तरीके से इसी तरीके से इसमें हमें पूरे सर्कल पर दो राउंड और कंप्लीट कर लेंगे आगे बढ़ा करके, और दूसरी स्लीव्स भी हम इसी तरीके से पूरी कर लेंगे। तो चलिए दोनों साइड में कंप्लीट कर लेती हूँ। तो देखिए दोनों साइड की स्लीव्स मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर ली है। ये देखिए इस तरीके से ये ड्रेस हमारी कंप्लीट हो गई है jumpsuit गोपाल जी का। अब हमें इसमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने ये उल्टा साइड रखा है और सीधी साइड इसके अंदर है jumpsuit की। तो ये निडल में मैंने ये धागा ले लिया है, इसको दोनों साइड से थोड़ा सा ऊपर तक हम सिलेंगे, पूरा ऊपर तक नहीं सिलना है, थोड़ा सा आगे तक इसको हमें यहाँ पर सिलाई कर देनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये इसको सिलाई लगा करके इसमें थोड़ा हाइट भी कर दिया है धागा, और फिर इसको हम पलट करके सीधा कर लेंगे क्योंकि सीधी साइड हमारी अंदर की साइड थी और उल्टी साइड से हमने इसको यहाँ पर जो मैं सिलाई लगाई थी निडल से बाहर की साइड से सिलाई लगाई थी, तो ये सीधी साइड हमारी अंदर थी, तो इसको पलट करके सीधा कर लेंगे। तो ये ड्रेस हमारी गोपाल जी की छोटा सा jumpsuit देखिए बन करके तैयार हो गया है और बहुत ही इजी देखें तरीका है और बहुत ही आसानी से फटाफट से बन करके रेडी हो जाएगा। आप अपने छोटे से गोपाल जी के लिए बहुत ही आसानी से बना सकते हैं, कोई भी इसमें डिफ़िकल्टी आपको नहीं होगी। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने गोपाल जी के लिए ज़रूर बनाइएगा बनाइएगा। तो I hope guys आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, गोपाल जी की ड्रेस भी आपको पसंद आई होगी। ड्रेस पसंद आई हो, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।